कोटा के देशबंधु पांडे जो कि रेलवे कार्मिक हैं, उन्होंने KBC में पार्टिसिपेट किया और तेरहवें सीजन में वे हॉट सीट पर amitabh bachchan के सामने बैठे हैं। उनके शो में उन्होंने तीन लाख बीस हज़ार रुपये की राशि जीती है। पांडे का कहना है कि वे इससे काफ़ी खुश हैं। जीत की राशि उनके मायने नहीं रखती है, लेकिन सदी के महानायक के साथ हॉट सीट पर बैठना ज़्यादा उन्हें अच्छा लगा है।
सर, मैं लगातार 20 सालों से निरंतर प्रयासरत था सर, और मेरी शादी की इस साल 25वीं सालगिरह थी। शायद ईश्वर ने उपहार स्वरूप मुझे KBC में एक प्रतिभागी के तौर पे amitabh bachchan जी के साथ हॉट सीट पर बैठने का मौका दिया सर। amitabh bachchan जी ने पहले ही प्रॉमिस करवा, करवा लिया है कि जो भी कमाएंगे हम अपनी पत्नी को देंगे। विवेक पे है सर, वो कहाँ खर्च करती हैं। KBC में आने के लिए निरंतर प्रयासरत था सर। हर तरह का सामान्य ज्ञान, जहाँ से जो भी जीके मिल जाए, अखबार से, न्यूज़पेपर से, मीडिया से, हर तरह का सामान्य ज्ञान मैं अपने पास मैंने अर्जन करने में लगा हुआ था सर।
अच्छा लगा, लेकिन लाइफ टाइम नहीं लेने से तीन लाख बीस पे ही रह गए।
उनकी पत्नी नीतू देवी और बेटे उत्कर्ष को हालांकि मलाल है कि एक लाइफलाइन होते हुए भी उन्होंने नहीं ली, लेकिन इसके बावजूद भी वे काफ़ी खुश हैं।
कमाएंगे सब मैडम जी को देंगे। <laughs> अब इनका जो है सब मेरा है, मेरा जो है सब इनका है।
अ, मुझे थोड़ा-थोड़ा अच्छा भी लग रहा है, थोड़ा-थोड़ा दुख भी हो रहा है। कल से पहले तक तो काफ़ी अच्छा लग रहा था, पर कल वो देख के, वो सवाल देख के कि पापा ने ग्यारहवां सवाल पे वो नहीं लिया। अगर वो ले लेते वहाँ पे लाइफ लाइन तो मुझे लगता है पचास लाख तक या पच्चीस लाख तक तो आराम से चले जाते।
उनकी छोटी बेटी मुस्कान का कहना है कि अब परिचितों के फ़ोन लगातार आ रहे हैं और बधाई देने के लिए तांता लगा हुआ है। एरिया के लोग भी उन्हें जानने लगे हैं। वहीं खुशी का भी कहना है कि उनको अब देशबंधु पांडे KBC वाले के नाम से लोग जानने लगे हैं। अनजान लोग भी आकर उनसे हाथ मिलाते हैं।
हाँ, फ्रेंड्स बहुत कॉल्स आए हमारे, मैसेजेस बहुत आए कि कैसा हुआ, कैसा एक्सपीरियंस रहा, क्या-क्या किया, मतलब ऐसे ऐसे। उसके भी कॉल्स आए थे कल, तो बहुत कॉल्स आए। सब लोग ये पूछ रहे थे कि तीन बीस पर कैसे रह गए, ऐसे ऐसे।
पापा को देख के बहुत खुश होते हैं और बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस देते हैं कि आप गए वहाँ पे, अमित जी से मिले, वही बहुत बड़ी बात है, पैसे तो बाद की बात है। तो पापा से सब हाथ मिलाते हैं, पूछते हैं कि, कि आप तो हमारे कॉलोनी का नाम आपने रोशन किया, कोटा का नाम रोशन किया। जहाँ जगह पे भी जो लोग हमसे बात नहीं करते थे, बहुत सारे लोग पापा से ऐसे बातें करने आते हैं जो हमें जानते भी नहीं थे। पापा से सब लोग मिलते हैं तो बोलते हैं कि ये तो KBC वाले देशबंधु जी हैं, मतलब amitabh bachchan जी से नाम जोड़ के पापा को अब बोलते हैं सब।
पांडे का खुद का कहना है कि वे लगातार 20 सालों से KBC में जाने की तैयारी कर रहे थे। उनका बाल विवाह हो गया था और निजी शिक्षक के रूप में उन्होंने बच्चों को ट्यूशन पढ़ाकर अपनी आजीविका चलाई और 2009 से वे नौकरी में हैं। इसके पहले 2000 से ही वह KBC के लिए तैयारी कर रहे थे। मनीष गौतम, ईटीवी भारत, कोटा।